हेलो फ्रेंड्स दोस्तों पाइल सियानी की बवासी एक ऐसी बिमारी होती है जिसको भी होती है वो काफी ज्यादा कश्ट सहता है और इस बिमारी के अंदर ब्लीडिंग की प्रॉब्रम सबसे ज्यादा होती है इसलिए हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए इन सारी चीजों को हमें अपने माइंड में रखना चाहिए इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ ऐसी चीजे जो आपको सेवन करनी चाहिए बवासीर के दोरान दोस्तों अगर आपको पायस की भिमारी है तो आपको अपने खाने पीने पर बहुत ज्यादा नियंतरण करना होगा ऐसी चीजों का सेवन करें जिनके अंदर फाइबर की मातरा ज्यादा हो क्योंकि बहुत ज्यादा खाना आपके लिए काफी ज्यादा प्रॉब्लम पैदा कर सकता है इसी लिए ऐसी चीजों का सेवन ही करें जिनके अंदर फाइबर ज्यादा हो ताकि आपकी भूग भी मर जाए और कम खाना खाकर भी आप संतुष्ट हो जाए इसी के साथ साथ साबूत अनाच का सेवन भी ज्यादा से ज्यादा करें आप चाहें तो साबूत अनाच को पाने में भीगो कर और उसके बाद उसका सेवन कर सकते हैं या फिर सबजिया बनाकर उसके तौर पर भी उसका सेवन कर सकते हैं बीन्स, हरे पत्तेदार सबजियां, फ्रूट, इन सब का सेवन ज्यादा से ज्यादा करिए और सबसे ज्यादा ध्यान आपको देना होगा लिक्विडिटी पर यानि की पानी पर पानी का सेवर आप जितना हो सके उतना करिए ताकि आपको ब्लीडिंग की प्रॉब्लम से थोड़ी सी निजाब मिल पाए सो दोस्तों इन सारी चीजों पर ध्यान रखियो और अगर आपको पायल्स की बिमारी है तो आप उच्छे दॉक्टर से दिखा कर सही दवाओं के साथ इस डायट को भी ध्यान में रखिये मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटीड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए